Hello guys, welcome back. तो अभी हमने प्रीवियस लेक्चर में समझा कि जो बेसिक स्टैट्स हैं Himachal के बारे में, तो उसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें क्या हैं, तो उसी का ही आगे अब कंटिन्यूएशन में हम पढ़ते हैं जो नेक्स्ट टॉपिक है, that is Public Welfare Schemes in Himachal Pradesh. देखिए, ये Public Welfare Schemes जो हैं ये prelims के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ में Mains में भी यहाँ से क्वेश्चन आता है। और एक वही टॉपिक जिसको हम Good Governance कहते हैं, तो स्कीम्स जो हैं वो Good Governance का ही एक पार्ट है, क्योंकि अगर बेहतर स्कीम्स होंगी और अच्छी तरह से उनको इंप्लीमेंट किया जाएगा और एक मतलब जो पीपल स्पेसिफिक जो नीड्स हैं उनको केटर किया जाएगा इन स्कीम्स के माध्यम से, तो वही फिर Good Governance भी कहलाएगी। तो ये Mains के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Mains में कई बार बिल्कुल स्पेसिफिक स्कीम्स भी पूछ लेते हैं। मान लीजिए कि Beti hai Anmol Yojna, इस पे आपको शॉर्ट नोट लिखने के लिए आ गया, तो उस तब आपको स्पेसिफिकली लिखना पड़ेगा। कई बार क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि highlight the various schemes launched by HP government for the welfare of women. तो महिलाओं के उत्थान के लिए Himachal Pradesh सरकार द्वारा जो स्कीम्स हैं, जो योजनाएं हैं, उनको हाईलाइट कीजिए। तब आपको स्पेसिफिकली वो स्कीम्स बतानी होती हैं। सबके बारे में दो दो चार चार फैक्ट पता होने चाहिए, एकदम डिटेल में रिसर्च करने की जरूरत नहीं है। तो ये स्पेसिफिकली हम अलग-अलग स्कीम्स इनको पढ़ेंगे, जैसे वीमेन के लिए क्या है, साथ में जो है ये Social security schemes हैं, जैसे ओल्ड एज जो लोग हैं उनके वेलफेयर के लिए क्या है, या फिर ऑर्फेन है, फॉस्टर केयर में जो बच्चे हैं उनके वेलफेयर के लिए सरकार क्या कर रही है, या फिर बहुत ही इंपॉर्टेंट और ये पहले क्वेश्चन आ चुका है फाइनेंशियल इंक्लूजन, जिसमें जन धन योजना के बारे में आप जानते हैं, वो केंद्रीय सरकार की एक स्कीम है, या फिर कोई फसल बीमा योजना है, या कोई मेडिकल इंश्योरेंस स्कीम है जैसे Aayushman Bhar, उसी के, उसी की लाइंस पे Himachal सरकार ने शुरू किया है HIMCARE योजना। तो ये HIMCARE भी पता होना चाहिए, Aayushman Bharat के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। इस तरह से स्पेसिफिकली आपको ये चीजें क्लियर होनी चाहिए। और साथ में कुछ जैसे कि ग्रीवेंस रिड्रेसल, ग्रीवेंस रिड्रेसल कि इस तरह से किसी को कोई शिकायत है तो अपनी शिकायत कैसे दर्ज करवा सकता है, क्या कोई पर्टिकुलरली स्कीम्स इसके लिए है या कोई हेल्पलाइन इसके लिए है, जैसे Mukhya Mantri Sewa Sankalp Helpline 1100 उसका नंबर है। इस तरह से पर्टिकुलरली भी पता होना चाहिए और ओवरऑल एक पिक्चर भी क्लियर होनी चाहिए। तो ये जो लेक्चर रहेगा ये सारी Himachal में जो स्कीम्स हैं, मोस्टली मोस्टली जो स्कीम्स हैं, या फिर वो हॉर्टिकल्चर से संबंधित है तब भी हम उनको समझ लेंगे। जैसे Sour Sinchai Yojna, तो सोलर पंप्स जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे इरिगेशन फैसिलिटी के लिए, तो वो एग्रीकल्चर में आ जाएगा। या फिर ई उद्यान पोर्टल है जिसमें एग्रीकल्चर से संबंधित जो भी जानकारी है वो दी जाएगी हॉर्टिकल्चर से संबंधित। तो prelims के लिए तो ये जरूरी रहता ही है, साथ में Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट रहता है। तो ये जो अभी हमारा लेक्चर है ये Public Welfare Schemes के ऊपर ही आधारित, आधारित रहेगा। So guys, let's get start.
तो सबसे पहले जो इसमें स्कीम मेंशन है, ये सेम पीडीएफ जो है आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं या हमारी जो वेबसाइट है W W W dot RANA ACADEMY SHIMLA dot com वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो है that is Shikhar Ki Aur Himachal. मेन इसमें पॉइंट जो आपने ध्यान में रखना है कि पहली बात तो डेट स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैंने आपको पहले भी कहा सात जनवरी 2020 को इस ऐप को लॉन्च किया गया था। ये एक मोबाइल ऐप है Shikhar Ki Aur Himachal. देखो इस ऐप के माध्यम से जो भी इंफॉर्मेशन है गवर्नमेंट से संबंधित वो आपको मिल जाएगी। जैसे मुख्यमंत्री के कहाँ कहाँ प्रोग्राम है, क्या शेड्यूल्ड हैं, कैबिनेट मिनिस्ट्री जो मिनिस्टर्स हैं उनके प्रोग्राम्स, या फिर गवर्नमेंट की कोई और एक्टिविटीज़, इन सब की जानकारी जो है वो आपको Shikhar Ki Aur Himachal जो मोबाइल ऐप है आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं एंड्रॉयड स्टोर से, तो वहाँ पे ये सारी जानकारी मिल जाएगी। अब इसी में देखो ये स्कीम जो है सात जनवरी 2020 को शुरू की गई थी, लेकिन एक साल बाद यानी कि 6 जनवरी 2021, ये बर्थ बर्थडे है इस दिन जो Himachal के मुख्यमंत्री है श्री जयराम ठाकुर, उनका जन्मदिन होता है, तो उन्होंने अपने जन्मदिन के उसी अवसर पर एक इसी ऐप में Shikhar Ki Aur Himachal ऐप में एक एमएलए कॉर्नर वो शुरू किया और उस मेनली उस प्लेटफॉर्म का नाम है विधायक ई मित्र सेवा। कोई अलग से नहीं है, Shikhar Ki Aur Himachal ऐप के अंदर ही ये मिलेगा आपको। एमएलए कॉर्नर करके एक टैब होगी, उसमें विधायक ई मित्र सेवा जो होगा ये ऑप्शन मिलेगा। अब इस ऑप्शन में जो एमएलएज हैं ये मेनली उनके लिए फैसिलिटी है, जो भी 68 एमएलए Himachal में अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को मॉनिटर कर सकते हैं, कहाँ तक काम हो गया है, क्या चीज़ें उसमें रहती हैं, तो उसको मॉनिटर करने के लिए जो है ये विधायक ई मित्र सेवा 6 जनवरी 2021, यानी कि ये तो सर्वे में भी नहीं था, ये अलग से जो करंट, क्योंकि ये जो इकोनॉमिक सर्वे है इसमें मैंने कोशिश की है ज़्यादा जो करंट अफेयर्स वगैरह हैं वो भी इसमें इंक्लूड कर दिए जाएँ। तो 6 जनवरी 2021 को ये विधायक ई मित्र सेवा शुरू की गई, यानी कि इस स्कीम के एक साल के बाद। तो ये एक मोबाइल ऐप है Shikhar Ki Aur Himachal. नेक्स्ट बात करते हैं My Government Portal. देखिए My Government Portal जो है ये केंद्र सरकार की एक स्कीम है। केंद्र सरकार ने इसको शुरू किया और 26 जुलाई 2014 से ये स्कीम चल रही है। उस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसको शुरू किया था। फिर धीरे धीरे अदर स्टेट्स ने भी इसको अपनाना शुरू किया। अब Himachal ग्यारहवां राज्य बन गया है इसको अपनाने वाला। एक तो ये फैक्ट इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम के लिए कि Himachal has become eleventh state to launch My Government Portal. अब होगा क्या My Government Portal में? मेरी सरकार। देखो माई गवर्नमेंट मीन्स मेरी सरकार। तो इसके माध्यम से जो है आप कुछ सजेशंस दे सकते हैं सरकार को, कहीं पे उनकी किसी स्कीम्स पे फीडबैक दे सकते हैं, या कोई नाराजगी है आपकी, कुछ कहीं पे आप सहमत नहीं है सरकार से, अपना पक्ष आप रख सकते हैं।
तो इसको माई गवर्नमेंट बोला गया है। देखिए अब जो गवर्नर अब जो गवर्नमेंट है इसको पीपल इंक्लूसिव बनाने का प्रयास किया जा रहा है। तो इस तरह के वर्ड्स आपको पता होने चाहिए। जब Mains में आंसर राइटिंग आएगी तो वहां पे आप ऐसे पॉइंट मेंशन कर सकते हैं। अब ये जरूरी नहीं कि डायरेक्टली क्वेश्चन आए कि My Government Portal क्या है, लेकिन कहीं पे भी अगर पीपल पार्टिसिपेशन की बात आती है तो आप इस पोर्टल का एग्जाम्पल दे सकते हैं। और भी कई हैं, जैसे Mukhya Mantri Sewa Sankalap Helpline आगे आएगा, लेकिन ये भी जरूरी है My Government Portal. तो अपने सजेशन, फीडबैक, डिसकंटेंटमेंट वगैरह आप यहाँ पे जो है दर्ज करवा सकते हैं। एक नया लिंक जो है ये भी दिया गया है इसके लिए, Himachal dot my government dot in. आप ये क्लिक करेंगे तो ये ओपन होगा और वहाँ पे आप अपने सजेशन वगैरह दे सकते हैं। नेक्स्ट जो स्कीम है that is HIMCARE, इसको शॉर्ट में कहते हैं, वैसे Himachal हेल्थ केयर स्कीम। देखिए इस स्कीम को समझने से पहले आपको इस स्कीम का पता होना चाहिए, आयुष्मान भारत। आयुष्मान भारत एक स्कीम है और दुनिया की सबसे बड़ी ये हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है। इस स्कीम के माध्यम से देखो क्या है, पहली बात तो एक ये केंद्र सरकार की स्कीम है, इसके आगे आएगा इसके बारे में तब हम इसको फिर से पढ़ेंगे, लेकिन वैसे डिटेल, ज़्यादा डिटेल आपको यहाँ नहीं चाहिए, यहाँ नहीं चाहिए। जो आयुष्मान भारत है केंद्र सरकार वाली, वो तो 23 सितंबर 2018 को शुरू कर दी गई थी। रांची से जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने रांची से इस स्कीम को, इसका शुभारंभ वहां से किया था। इस स्कीम के अंतर्गत क्या है, मैं HIMCARE की बात नहीं कर रहा हूं अभी, आयुष्मान भारत की बात कर रहा हूं। तो 23 सितंबर 2018 को रांची से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको जारी करवाया और ये एक फैमिली फ्लोटर बेसिस पे स्कीम चलती है। देखिए ये फैमिली फ्लोटर बेसिस क्या होता है, जैसी आयुष्मान है वैसे HIMCARE भी है। उसमें जैसे 5 लाख की हेल्थ केयर कवरेज है, 5 लाख का कवरेज रहेगा और लगभग 10 करोड़ फैमिलीज को कवर करना है। फैमिलीज तो आप छोड़ दीजिए, ये तो लाइक जनरल फैक्ट है, लेकिन 5 लाख का इसमें कवरेज रहती है आयुष्मान भारत में। पर वो पूरे भारत में से 10 करोड़ फैमिलीज कौन सी चुनी जाएंगी, उसके लिए 2011 में एक सेंसस हुआ था, socio economic caste census, all India level पे हुआ था। तो उस सेंसस के आधार पे लोगों का चयन किया जाता है। तो मेनली ये इसके आधार पे आयुष्मान भारत में लोग चुने गए। अब आप मान लीजिए कि Himachal में जो पॉपुलेशन है लगभग 70 लाख के आसपास है। अब सारे तो आए नहीं होंगे आयुष्मान भारत में, जो एक गरीब तबका होगा वो सारे लोग भी नहीं आए होंगे। अगर कुछ लोग भी उसमें आए होंगे तो जो लेफ्ट आउट फैमिलीज हैं, जो बच गए हैं और उनको ऐसे इंश्योरेंस कवरेज की जरूरत है, तो उनके लिए स्टेट गवर्नमेंट ने आयुष्मान भारत के ही आधार पे सेम उसी की तरह उसी का एक रेप्लिका तैयार किया है और उसको बोलते हैं HIMCARE scheme. So that is all about HIMCARE scheme. इसमें भी सेम वही 5 लाख पर फैमिली पर ईयर ये हेल्थ कवरेज रहेगा। देखो 5 लाख पर पर्सन नहीं है, पर फैमिली है। तो फिर फैमिली कितने लोगों की मानी जाएगी, तो फिर 5 लोगों की एक फैमिली मानी जाएगी। सपोज कीजिए किसी की फैमिली में 8 लोग हैं, तो पहले 5 को एक कंसीडर कर लेंगे। वैसे तो 8 लोगों की फैमिली ही होगी, लेकिन इंश्योरेंस पर्पस के लिए 5 को एक में कंसीडर करेंगे, अगले 3 को अलग से कंसीडर करेंगे। उन तीनों के लिए एक अलग कार्ड मिलेगा, इन पांचों के लिए एक अलग से कार्ड मिलेगा। तो सेम जैसे आयुष्मान भारत स्कीम है उसी तरह HIMCARE है। ये पता होना चाहिए कि ये केंद्र सरकार की स्कीम है, 2018 में इसको शुरू किया गया था और 2019 में शुरू किया गया HIMCARE को। जो लेफ्ट आउट फैमिलीज हैं, जो बच गई हैं आयुष्मान भारत के अंतर्गत आने से और उन जिनको जरूरत है, तो ध्यान रखना है सब कवर नहीं होते हैं आयुष्मान और HIMCARE में। जो ऑलरेडी किसी न किसी इंश्योरेंस बेनिफिट में है वो कवर नहीं होगा। जैसे कोई आर्मी बैकग्राउंड से है या उनकी फैमिली जिनको ECHS की फैसिलिटी रहती है वो इसमें कवर नहीं होंगे, या कोई फॉर्मल सेक्टर में है वो भी इसमें कवर नहीं होंगे, कोई पेंशनर वगैरह हैं वो कवर नहीं होंगे। ठीक है, तो सबके लिए नहीं है, सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के अकॉर्डिंग जो है इसका चयन किया गया है। अब जब भी आप कोई इंश्योरेंस स्कीम लेते हैं, जैसे यहाँ पे पाँच लाख का सालाना इंश्योरेंस है फैमिली के लिए, तो कुछ प्रीमियम भी देना पड़ता है, आपको कुछ प्रीमियम भी देना पड़ेगा उसके, तभी आपको बदले में जो है वो इंश्योरेंस मिलता है। तो प्रीमियम बहुत कम है, खास करके जो बीपीएल फैमिली के लोग हैं और आयुष्मान भारत में कवर नहीं है, ये स्ट्रीट वेंडर्स हैं, जो ये ठेली जो लगाते हैं लोग या रेडी या ठेली लगाना, जो रजिस्टर्ड स्ट्रीट वेंडर्स हैं, तो ये हो गए, या मनरेगा वर्कर हो गए। लेकिन मनरेगा वर्कर कौन से, जिनके कम से कम 50 दिन तो जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में लगे हैं। जैसे 2019 में स्कीम आई है तो उससे पिछले साल अगर किसी के 50 दिन भी पूरे साल में लगे हैं, यानी कि 100 से 120 दिन मिल जाते हैं, अगर 50 दिन भी लगे हैं कम से कम, तो उसका तो प्रीमियम जीरो रहेगा, इनको तो कुछ भी पे नहीं करना है। उसी तरह जो एकल नारीज हैं, मतलब जो सिंगल हैं लेडीज़, या दिव्यांग हैं 40% से ज़्यादा जिनको स्पेशल एबिलिटी है, या फिर सीनियर सिटीजन्स हैं 70 साल के से ज़्यादा उम्र के लोग, आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं, देन आंगनवाड़ी हेल्पर्स हैं, आशा वर्कर्स हैं, मिड डे मील जो खाना वगैरह बनाते हैं स्कूल में, डेली वेज वर्कर्स हैं, पार्ट टाइम वर्कर्स हैं। लेकिन कहाँ कहाँ ये स्पेसिफिकली आगे मेंशन किया गया है। कॉन्ट्रैक्चुअल, ये कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ हैं जो भी बिल्कुल रेगुलर नहीं हुए हैं या जो आउटसोर्सिंग पे है, उन सब के लिए प्रीमियम है, लेकिन बहुत कम है। आप आइडिया लगा लीजिए कि तीन सौ पैंसठ रुपये देना है और पाँच लाख तक का इंश्योरेंस जो है उसका बेनिफिट मिलेगा। और जो इस मतलब कैटेगरी वन और कैटेगरी टू में नहीं आते हैं और इसके अलावा कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वगैरह भी नहीं है, तो उनके लिए भी है, लेकिन उनका प्रीमियम थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा, यानी कि हज़ार रुपये सालाना उनको देना पड़ेगा। तो ये एक हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है। तो मैंने आपको बताया कि जैसे आयुष्मान भारत है केंद्र में, उसी आधार पे स्टेट में HIMCARE है। बाकी सब कुछ सेम रहेगा, यहाँ भी पाँच लाख है, यहाँ भी पाँच लाख है, ये भी फैमिली फ्लोटर बेसिस पे है, ये भी फैमिली फ्लोटर बेसिस पे, पाँच लोग पाँच लोग, वो सब कुछ सेम रहेगा। ये 2018 में शुरू किया गया, ये 2019 में, ये रांची से शुरू की गई थी आयुष्मान भारत स्कीम जो है। नेक्स्ट है HP Medha Protsahan Yojna, जो मेधावी छात्र होंगे उनके लिए ये है, यानी कि ट्वेल्थ बेसिस पे भी है और ग्रेजुएशन बेसिस पे भी है। जो ट्वेल्थ, जो जिसने ट्वेल्थ पास की है, जाहिर सी बात है वो पीएमटी या फिर ए आई ट्रिपल ई वगैरह की कोचिंग लेगा। जो ग्रेजुएशन पास है या तो वो बैंकिंग सर्विसेज की लेगा या एच एस की, पी सी एस की, आई एस की, इन सब की कोचिंग लेगा। तो कुछ लोगों को इसमें जो है एलिजिबल बनाया गया है, यानी कि उन फैमिलीज को एलिजिबल बनाया गया है जिनकी सालाना इनकम ढाई लाख रुपए से ज़्यादा नहीं है।
पूरी फैमिली की इनकम मैं बोल रहा हूँ, ढाई लाख से ज़्यादा अगर इनकम नहीं है तो वो इस स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जब सरकार फॉर्म निकालती है तो अप्लाई तो बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन लगभग 500 लोगों के आसपास सरकार इनको सिलेक्ट करती है। और फिर जो एम्पैनल इंस्टीट्यूशन होते हैं, ये लोग अपनी मर्जी से भी चुन सकते हैं, वहाँ पे वो बच्चे कोचिंग लेंगे और जो उनकी फीस वगैरह है ये गवर्नमेंट पे करती है, हिमाचल सरकार ये पे करेगी। तो HP Medha Protsahan Yojna यानी कि एक लाख रुपए तक का खर्चा सरकार उठाएगी। मान लो कहीं पे फीस अगर दो लाख है तो एक लाख सरकार देगी, बाकी उस बच्चे को खुद पैसे देने पड़ेंगे, लेकिन एक लाख तक का जो खर्चा है वो सरकार उठाती है। Next is Atal Vardi Yojana, तो नाम से ही क्लियर है, Atal Vardi Yojna यानी कि जो स्कूल यूनिफॉर्म्स हैं बच्चों के लिए तो वो फ्री दी जाएंगी पहली क्लास से बारहवीं क्लास तक। अब इसमें डेटा भी दिया गया है कि कितने स्टूडेंट्स को दी गई, तो हालांकि वो इतना जरूरी नहीं है। HP buy back single use plastic, तो कोई सिंगल यूज प्लास्टिक वैसे तो बैन ही कर दिया हिमाचल में, पॉलीथीन वगैरह अब नहीं मिलते हैं, लेकिन उसके अलावा कई कई जगह कई चीज़ें ऐसी हैं जहां अभी पॉलीथीन यूज़ होता है, चाहे वो कुरकुरे का पैकेट हो गया, लेज हो गया या दूध का पैकेट हो गया, तो प्लास्टिक तो अभी भी यूज़ हो रहा है, लेकिन वो सिंगल यूज़ है, यूज़ करने के बाद उसको फेंक देते हैं, उसको रिसाइकल नहीं आप करेंगे। दूध की थैली जो है उसको आप कहीं यूज़ नहीं करेंगे, उसको फेंकेंगे फेंकेंगे। तो फिर इसके लिए क्या बोला गया है कि एक स्कीम इन्होंने चलाई है। कब स्कीम शुरू की गई? 2019 में शुरू की गई, जब महात्मा गांधी का एक सौ एक सौ पचासवां उनकी जो वर्षगांठ थी, जो उनकी बर्थ एनिवर्सरी थी, तो उसके उपलक्ष्य पे इसको शुरू किया गया, क्योंकि महात्मा गांधी सफाई पे ज़्यादा ध्यान देते थे, स्वच्छता उनका एक सेंट्रल एरिया रहता था हमेशा काम करने का। तो इन्होंने स्कीम जो शुरू की है ये HP buy back single use plastic Himachal सरकार ने, इसमें पचहत्तर रुपये पर केजी के हिसाब से वो प्लास्टिक खरीदा जाएगा जो प्लास्टिक वेस्ट है। जैसे कोई भी कबाड़ वाले हैं या कोई इस तरह से कूड़ा इकट्ठा करने वाले हैं, अगर वो प्लास्टिक जब वो कूड़ा इकट्ठा करेंगे और उसमें प्लास्टिक को सेग्रीगेट करेंगे और इस तरह से सरकार जो है पचहत्तर रुपये किलो के हिसाब से उनसे खरीद लेगी। तो ये काफ़ी अच्छी स्कीम है इस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए, ताकि जो प्लास्टिक है, अब आपको पता है कि वो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, कई सालों तक जो है, कई वर्षों तक वो डिग्रेड नहीं होता है, तो वो ज़्यादा थ्रेट है हमारे एनवायरनमेंट के लिए। So that is very important. The next is Mukhyamantri Sewa Sankalp helpline. अब ये सेवा संकल्प हेल्पलाइन क्या है? देखिए, देखो ये अगर हेल्पलाइन है तो फिर कुछ नंबर भी होना चाहिए। अब और भी हैं आपने देखने हैं, चाहे वो होशियार सिंह है, गुड़िया हेल्पलाइन है, वो सब आपको पता होनी चाहिए। तो 1100 जो है इसका नंबर है, इस हेल्पलाइन का नंबर है, और इसके माध्यम से लोगों की अपनी कोई समस्याएं हैं तो सीधे सीएम ऑफिस में वो बात कर सकते हैं। अब ऐसा भी नहीं है कि सीधे मुख्यमंत्री ही फ़ोन उठाएंगे, लेकिन सीएम ऑफिस में कोई ना कोई अटेंड करेगा, या फिर आप सीधे जो है अपनी मेल यहाँ पे भेज सकते हैं, ये मेल एड्रेस भी दिया गया है। तो ऑनलाइन ग्रीवेंसेज, ये वो ग्रीवेंस रिड्रेसल के लिए है जो मैंने पहले भी आपको बताया। नेक्स्ट है HP Grihani Suvidha Yojna. देखो गृहिणी सुविधा योजना क्या है कि हिमाचल में एक बहुत बड़ी समस्या थी, जो ट्रेडिशनल चूल्हा है, वुड फायर जो चूल्हा है कि इस तरह लकड़ियाँ जलाना और उससे धुएँ की समस्या और हेल्थ इश्यूज बहुत ज़्यादा रहते थे, रहते थे। लेकिन अब इकोनॉमिक कंडीशन इतनी अच्छी भी स्टेट की नहीं है, सब लोगों की इकोनॉमिक कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है कि वो गैस कनेक्शन खरीद सकें। तो इनिशियल जो गैस कनेक्शन का खर्चा था वो बहुत ज़्यादा पड़ता था। बाद में तो सिलेंडर के लिए हालांकि सरकार सब्सिडी देती है, लेकिन वो इनिशियल कॉस्ट जो है वो सरकार अब उसको बॉर्न करती है इस स्कीम के माध्यम से। तो स्कीम का नाम है Himachal Grihani Suvidha Yojna. तो गृहिणी सुविधा क्या है कि जो ट्रेडिशनल चूल्हा है उनको डिस्करेज करना है और उनकी जगह ये जो एलपीजी वाले चूल्हा हैं ये लोगों को दिए जाएंगे। इनिशियल कॉस्ट जिसमें एक सिलेंडर भी रहेगा और वो चूल्हा भी रहेगा वो सरकार की तरफ से दिया जाएगा। अब इस, इस स्कीम की नोडल एजेंसी कौन है, किसके अंडर ये स्कीम चल रही है, तो आइडिया होना चाहिए department of food civil supplies and consumer affairs. ये स्टेट गवर्नमेंट की एक स्कीम है। Then अब देखिए, जैसे ऊपर मैंने आपको बताया कि आयुष्मान भारत स्कीम में जो लोग बच गए हैं वो HIMCARE में कवर किए जा रहे हैं। उसी तरह केंद्र सरकार की एक स्कीम है जिसको बोलते हैं प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना। तो केंद्रीय सरकार भी ऐसे गैस कनेक्शन डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, लेकिन अगर उसमें कुछ फैमिलीज रह गई हैं उस उज्ज्वल योजना के तहत आने से, तो जो लेफ्ट आउट फैमिलीज हैं उनको जो राज्य सरकार है उन्होंने ये स्कीम शुरू की है Himachal Grihani Suvidha Yojna, तो उनको फिर यहाँ पे कवर किया जाएगा। और कौन कवर नहीं किए जाएंगे? देखो पहली बात तो ये गैस कनेक्शन जो होंगे ये महिलाओं के नाम पे दिए जाएंगे। हाँ, कोई ऐसा केस है कि उस घर, उस घर में कोई लेडी ही नहीं है, किसी की डेथ हो गई है, कोई भी एक्स वाई जेड केस है, अगर लेडी ही उस घर में नहीं है तब फिर वो पुरुष के नाम पे भी इशू हो सकता है। लेकिन अगर कोई महिला है तो गैस कनेक्शन जो है वो उनके नाम पे इशू होने हैं। और कोई भी फॉर्मल सेक्टर में नहीं होना चाहिए, कोई टैक्स इनकम टैक्स पेयर नहीं हो, पेयर नहीं होना चाहिए, कोई पेंशनर नहीं होना चाहिए, या गवर्नमेंट सर्विसेज वगैरह में है तो उनको ये फैसिलिटीज़ नहीं मिलेगी। उनके अलावा जितने भी जो लोग होंगे उनके लिए फैसिलिटी अवेलेबल रहेगी। ये एक डेटा है, हालांकि अब तो ये न्यूज़ पुरानी हो गई लेकिन पता होना चाहिए। दिसंबर 27 2019 जब Himachal सरकार ने, जो ये भाजपा सरकार है, उन्होंने अपने दो साल पूरे किए थे, तो शिमला के रिज मैदान में एक प्रोग्राम जो है उसका आयोजन किया गया था और केंद्रीय जो गृह मंत्री हैं अमित शाह वो भी वहाँ पधारे थे। तो उसमें तीन महिलाओं को गैस कनेक्शन डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे वहीं पे रिज मैदान में, मीना देवी, रीता देवी एंड धर्मावती, और शिमला रूरल कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते हैं। और इन तीनों को गैस कनेक्शन देने के साथ ही Himachal जो है ये पहला स्टेट बन गया था पूरे भारत में जहां पे hundred percent LPG gas coverage है, मतलब सबके पास गैस कनेक्शन तो है ही। अब देखिए ऐसे फैक्ट्स याद रखने होते हैं कि कितना स्टेट बना, तो पहला स्टेट बना जहां पे hundred पर, hundred percent LPG gas coverage है। जैसे एक 2016 का फैक्ट अगर मैं आपको रिमाइंड करवाऊं, वो यहाँ पे मेंशन है कि second open defecation free state बना था Himachal. खुले में शौच जो है Himachal में पूरी तरह से बैन हो गया था, सबके घर में एक फंक्शनल टॉयलेट बना दी गई थी। तो सबसे पहले नंबर पे तो सिक्किम बना था, लेकिन दूसरे नंबर पे Himachal था। तो ऐसे फैक्ट्स पता होने चाहिए Himachal के बारे में, ये prelims वगैरह में पूछ लिए जाते हैं। अब अगर विमेन ओरिएंटेड या फीमेल ओरिएंटेड स्कीम्स की बात करें, एक स्कीम है Beti hai Anmol Yojna. जाहिर सी बात है कि जो एक नेगेटिव एटीट्यूड है गर्ल चाइल्ड के प्रति, उसको डिस्करेज करने के लिए ये स्कीम शुरू की गई है। तो इसके अकॉर्डिंग जो फीमेल्स हैं, जो लड़कियाँ होंगी, गर्ल चाइल्ड होगा, तो उनका स्कूल में एनरोलमेंट वगैरह बढ़ाने का प्रयास किया गया है। यानी कि जब वो लड़की पैदा होगी तो एक बारह हज़ार रुपये का बर्थ ग्रांट तो उसी समय दिया जाएगा। उसके बाद पहली से लेकर ग्रेजुएशन तक जो सारी फीस का खर्चा जो है, सारा खर्चा सरकार उठाएगी। लेकिन पूरे Himachal में सबका नहीं, जो बीपीएल फैमिलीज हैं, जो बिलो पॉवर्टी लाइन में आते हैं उन फैमिलीज में, और उनमें भी सिर्फ दो लड़कियों को, क्योंकि फैमिली प्लानिंग को भी एनकरेज करना है। अगर किसी की पांच लड़कियां हो गई हैं तो नहीं मिलेगा, पहली दो को ही ये बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो सिर्फ दो लड़कियों को ये बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट है Mother Teresa Ashaya Matri Sambal Yojna. देखिए इस स्कीम के माध्यम से अब जो गरीब महिलाएं हैं तो उनको कुछ असिस्टेंस यहाँ पे दिया जाएगा दिया जाएगा। ऐसी महिलाएं जो बीपीएल फैमिली से संबंध रखती हैं और उनके बच्चे अभी जब तक वो 18 साल के नहीं हो जाते हैं, जब तक उनके चिल्ड्रन 18 साल तक के नहीं हो जाते हैं, तब तक उनको जो है सालाना छः हज़ार रुपये दिया जाएगा। पर चाइल्ड के हिसाब से है ये, सालाना छः हज़ार रुपये दिया जाएगा। और सारी फैमिलीज इसमें नहीं आएंगी, जो बीपीएल में है वो आएंगी, यानी कि जिनकी सालाना इनकम पैंतीस हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं है। तो ये क्लियर होना चाहिए। सबसे पहले तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का आपको पता होना चाहिए। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे अलग से भी लिखे गए हैं। एक तो Himachal के बोनाफाइड सिटीजन, अब सिटीजनशिप तो देश में एक ही कॉन्सेप्ट है, भारतीय नागरिकता, लेकिन यहाँ सिटीजन का मतलब है कि बोनाफाइड रेजिडेंट Himachal का होना चाहिए। साथ में बीपीएल फैमिली से बिलोंग होने चाहिए, या कोई विडोड है, कोई विधवा लेडी है, या कोई डिवोर्सी है, तो उनके लिए भी ये स्कीम है, मतलब उनके बच्चों के लिए भी ये स्कीम होगी। तो महिलाओं के नाम पे उस महिला को वो पैसे दिए जाएंगे जब तक उनके बच्चे अठारह साल तक के नहीं हो जाते, उनको नर्चर करने के लिए। साथ में अगर ऐसी कोई ऐसी कोई महिला है जिसके हस्बैंड दो साल से लापता है, मतलब दो साल से उनसे कोई संपर्क नहीं हो नहीं हो पाया है, तो अगर वो लापता है इस तरह से और ऑफिशियली डेड भी डिक्लेयर नहीं है, तो वो भी जो है इसमें इंक्लूड किए जाएंगे। एप्लीकेशन प्रोसीजर अब ये प्रैक्टिकल पर्पस के लिए है, ये ऐसे एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, लेकिन विमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर जो डिपार्टमेंट ऑफिस है Himachal में, वहां विजिट करना पड़ेगा, एप्लीकेशन वगैरह देंगे तो उसके बाद ये प्रोसेस शुरू होती है। नेक्स्ट है Mukhya Mantri Kanyadan Yojna. अब गरीब तबके में ये भी समस्या रहती है कि जहाँ पे फाइनेंशियल इशू रहता है वहाँ ये भी समस्या रहती है कि अब लड़कियाँ हैं तो उनकी शादी कैसे करेंगे, पढ़ाने तक का तो चलो सरकार खर्चा दे रही है, तो फिर शादी के लिए भी सरकार ने जो है इक्यावन हज़ार रुपये का ग्रांट सैंक्शन किया है कि ऐसे परिवार जिनकी सालाना इनकम पैंतीस हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं है, तो उन घरों में जब लड़कियों की शादी होगी, डेस्टिट्यूट गर्ल की जब शादी होगी, तो इक्यावन हज़ार रुपये मैरिज ग्रांट के रूप में सरकार देगी। तो नाम ही कन्यादान योजना है, तो नाम से ही आपको क्लियर रहेगा, कन्यादान है मतलब शादी से संबंधित कुछ ग्रांट है। नेक्स्ट Mukhya Mantri Swavlamban Yojna, ये तो सबके लिए है, मतलब मेल एंटरप्रेन्योर के लिए भी और फीमेल के लिए भी है। जो यंग लोग हैं तीस पैंतीस मतलब पैंतीस साल तक की उम्र के लिए, उनके लिए स्कीम है। तो यंग मेल एंटरप्रेन्योर के लिए भी और फीमेल्स के लिए भी। लेकिन जो सब्सिडी मिलेगी मेल के लिए पच्चीस प्रतिशत है और फीमेल के लिए तीस प्रतिशत है। देखो देखो ये क्या है, Mukhya Mantri Swavlamban Yojna, जो भी एंटरप्रेन्योरशिप से संबंधित मशीनरी है, जैसे मान लो किसी को जेसीबी लेनी है और उसको लगता है कि अब मैं काम करूंगा, मेरे पास एक जेसीबी होगी और मैं छोटे मोटे कॉन्ट्रैक्ट लूंगा, तो अगर फीमेल के नाम पे वो इशू हो रही है तो अप्लाई कर सकते हैं और तीस प्रतिशत तक की सब्सिडी सरकार दे देगी, और मेल के नाम पे है तो पच्चीस प्रतिशत तक की सब्सिडी दे देगी। कुछ भी हो सकता है इसमें, चाहे जेसीबी है, ट्रैक्टर है, कोई भी ऐसी मशीनरी जहां से एंटरप्रेन्योरशिप में हेल्प हो सकती है, कोई भी ऐसी मशीन, मशीनरी, तो वहां पे इतना परसेंट सरकार सब्सिडी देती है। नेक्स्ट है Mukhya Mantri Start up Yojna. अब नाम ही स्टार्टअप योजना है तो इससे क्लियर है कि जो एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर है यहाँ पे उसको बढ़ावा देने के लिए है कि यहाँ पे लोग जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेटिव आइडियाज़ की तरफ जाएं, अपना कोई काम धंधा शुरू करें, कोई नया इनोवेटिव आइडिया यहाँ पे जो है वो लेकर आएँ और उसके ऊपर काम करें। तो सरकार जो है टाइम टाइम पे अवार्ड भी करेगी। तीन लोगों को जो है, जो तीन प्रॉमिसिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको तो ऑलरेडी अवार्ड किया जा चुका है, और उसके बाद उनको इस चीज़ का भी डर नहीं होगा कि उन्होंने कोई काम शुरू किया है तो अधिकारी आएंगे, इंस्पेक्शन करेंगे, तो पहले तीन साल के लिए तो इंस्पेक्शन से भी रिलीफ रहेगा। उनका कोई कॉपीराइट, पेटेंट वगैरह में भी सरकार उनकी मदद करेगी। तो बाकी सारी डिटेल्स तो यहाँ पे जुड़ी नहीं है, लेकिन जब भी वो उस प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं तो हर महीने पच्चीस हज़ार रुपये सरकार देगी अगर उनका प्रोजेक्ट सरकार को पसंद आता है कि हाँ आप इसके ऊपर काम कर रहे हैं। और जब वो प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा, जब वो आइडिया इंप्लीमेंट हो जाएगा, तो उसके बाद जो है दस लाख रुपए सरकार और देगी उस आइडिया को मार्केट करने के लिए। जैसे मान लीजिए आपने कोई ऐसा इक्विपमेंट डिस्कवर कर दिया है, ऐसा नया इक्विपमेंट इन्वेंट कर दिया है, तो उस दौरान तो सरकार आपको मदद करेगी, बाद में उसकी मार्केटिंग के लिए भी दस लाख रुपए तक का खर्चा जो है सरकार उठाएगी। फिर उसका पेटेंट राइट, स्टैम्प ड्यूटी, जिस जमीन पे आपने वो काम शुरू किया है तो वो स्टैम्प ड्यूटी भी बहुत कम रहेगी, पेटेंट वगैरह में भी सरकार मदद करेगी, ठीक है। तो ये सारे प्रोविजन इसमें हैं। नेक्स्ट है Pradhan Mantri Shahri Ajeevika Guarantee Yojna, यानी कि शहरी आजीविका की बात हो रही है, अर्बन लाइवलीहुड। तो लगभग जो है इसमें एक सौ बीस दिन का गारंटीड एम्प्लॉयमेंट सरकार प्रोवाइड करेगी। जो अर्बन हाउस होल्ड्स हैं, जो शहरी इलाके में रह रहे हैं Himachal में, उनके लिए एक सौ बीस दिन का जो रोजगार है वो सरकार सुरक्षित करेगी, ठीक है, वो उन्होंने इंश्योर करवाना है। तो उसके लिए अब रोजगार ऐसे तो मिलेगा नहीं, एक बेसिक स्किल्स भी चाहिए, तो ये स्किल एनहांसमेंट वगैरह के लिए भी सरकार काम कर रही है। That is Mukhya Mantri Shahri Ajeevika Guarantee Yojna. Next है ई उद्यान पोर्टल। हालांकि जब आगे एग्रीकल्चर वगैरह चैप्टर आएंगे तो उसमें स्पेसिफिकली पढ़ेंगे हम हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर के बारे में, लेकिन ई उद्यान पोर्टल क्या है, ये एक सिंगल विंडो पोर्टल है, मतलब ओनली ऐसा पोर्टल है जहां पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी हॉर्टिकल्चर फार्मिंग से संबंधित। मेनली ये किसानों वगैरह के लिए हैं जो हॉर्टिकल्चर सेक्टर में काम कर रहे हैं, तो जो भी उनकी समस्याएं हैं, ग्रीवेंसेस हैं, सब यहाँ पे रिड्रेस हो जाएंगे। That is e Udyan portal. Then Sour Sinchai Yojna, नाम ही सौर सिंचाई है, यानी कि सोलर इरिगेशन।
अब जो पानी को लिफ्ट किया जाएगा तो उसके लिए एनर्जी चाहिए। अगर बिजली का कनेक्शन नहीं है तो फिर वो सोलर कनेक्शन दिए जाएंगे, छोटे छोटे सोलर पैनल लगाए जाएंगे, फिर पाइप्स के माध्यम से वो जोड़े जाएंगे और फिर उससे जो है वो पानी उठाया जाएगा, चाहे वेल से है या आसपास किसी वाटर सोर्स से है। इसका मेन उद्देश्य क्या है ये आपको याद रखना है, to double farmers income by 2022। ये पहले भी क्वेश्चन पूछा गया है। ऐसे जो टारगेट्स होते हैं यूजली मैं उनको करंट अफेयर में कवर करता हूँ, जो मंथली करंट अफेयर होते हैं, क्योंकि वो यूजली न्यूज़ पे रहता है तो वहाँ पे तो हम इनको कवर कर ही देते हैं। लेकिन फिर भी अलग से पता होना चाहिए कि ये पूरे देश में ही है, पूरे भारत सरकार का ही है कि कब तक का सपना है कि फार्मर की इनकम को डबल करना है। रिसेंटली फार्मर बिल भी लेके आए हैं, लेकिन उस पर अभी भी दिल्ली में प्रोटेस्ट चल रहा है, वो आपको पता है, क्योंकि कुछ उसमें ग्रीवेंसेज हैं तो किसानों के भी कुछ पॉइंट्स हैं कि वो उनको एड्रेस कीजिए। इसके लिए सरकार सब्सिडी देगी वो पूरा सोलर पंप सिस्टम लगाने के लिए, जिसमें जो छोटे किसान हैं, स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, ये पढ़ेंगे हम एग्रीकल्चर चैप्टर में कितने हेक्टेयर लैंड तक स्मॉल होते हैं, कितने तक मार्जिनल होते हैं, उनको जो सब्सिडी रहेगी ये 90% की रहेगी, 90% की सब्सिडी रहेगी। और जो मीडियम और बिग फार्मर्स हैं उनके लिए 80% की सब्सिडी यहाँ पे रहेगी। तो ये मेनली तो सब्सिडी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है Jan Manch Yojna. नाम से ही क्लियर है, देखो जनमंच मतलब ऐसा कुछ होगा कि जनता के द्वार पे एक मंच लगा दिया जाएगा। इसमें क्या होगा कि जो भी मंत्री होंगे वो अपने एरिया में घूमेंगे, Himachal में जगह जगह जाएंगे, और जब वो मंत्री जाएगा तो उसके साथ ऑफिसर वगैरह जाएंगे, मतलब वहाँ का स्थानीय पटवारी होगा, तहसीलदार होगा, एसडीएम होगा, जो एसडीओ वगैरह होंगे, चाहे वो बिजली विभाग के हैं, पानी विभाग के हैं, वो सब मौके पे मौजूद होंगे। मतलब जब वो किसी एरिया में एक मंत्री चलते चलते गांव में रुके हैं और वहाँ पे लोग इकट्ठा हुए हैं और उन्होंने अपने ग्रीवेंसेस बताए हैं कि हमारे यहाँ पानी की समस्या है, तो तभी के तभी जो है मंत्री वहाँ पे जो भी कंसर्न पर्सन होगा, चाहे वो एक्शन होगा वाटर आईपीएस डिपार्टमेंट में या एसडी होगा, तो उनको तभी वो सारे चीज़ें बताएंगे कि हाँ यहाँ पे समस्या चल रही है और उसको रिड्रेस करना है, या पास्ट में जो ग्रीवेंसेज आए थे तो उसको किस हद तक जो है आपने रिड्रेस किया है। तो इसको जनमंच बोलते हैं। मौके पे ही जो है उस समस्या का निवारण कर दिया जाता है। इससे पहले भी कई ऐसे इनिशिएटिव थे जैसे फाइल्स टू फील्ड, सरकार जनता के द्वार पर, तो Jan Manch Yojna भी सेम ही एक ही बात है, old wine in new bottle आप बोल सकते हैं, ठीक है, उसी तरह की एक स्कीम है। तो कब शुरू की गई? थर्ड जून 2018 को जो है ये शुरू की गई। नेक्स्ट सोशल सिक्योरिटी स्कीम, यानी कि सरकार किस तरह से मदद करेगी जब कोई बूढ़ा व्यक्ति हो, जब कोई व्यक्ति बूढ़ा हो जाएगा, 60 साल से ऊपर उम्र हो जाएगी, 60 इंक्लूडिंग 60 भी इसमें है, तो 60 से 70 मतलब व्यक्ति अभी उतना ओल्ड एज नहीं हुआ है, तो उनको जो पेंशन रहेगी वो 850 रहेगी हर महीने के हिसाब से। और 70 साल से ऊपर, देखो 60 से 70 यानी कि 70 इंक्लूसिव है इसमें, पर 70 से ऊपर अगर हो जाती है, 71 हो जाती है, तो उनके लिए 1500 रुपये है हर महीने के हिसाब से। वहाँ कोई इनकम क्राइटेरिया नहीं है, लेकिन 60 से 70 में पेंशन तभी मिलेगी अगर एनुअल इनकम उस व्यक्ति की सालाना 35,000 से कम है, तब मिलेगी। लेकिन 70 से ऊपर तो कितनी भी इनकम है उनको ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं होता है। हाँ, किसी फॉर्मल सेक्टर वगैरह में नहीं होना चाहिए, ऑलरेडी कोई पेंशन या इस तरह कोई, अगर एक मान लीजिए कोई कर्नल ही रिटायर आया है, ब्रिगेडियर ही रिटायर आया है, कोई लेफ्टिनेंट रिटायर आया है, तो उनको भी जरूरत नहीं। नेक्स्ट Swachh Bharat Mission, तो ये पहले से ही चल रहा है, केंद्र सरकार की स्कीम है। दो अक्टूबर महात्मा गांधी की जो जयंती थी, जन्म दिवस, तब से ही शुरू है। दो अक्टूबर 2014 से स्कीम चल रही है, जिसमें म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट वगैरह इनकी की प्रायोरिटीज़ रही हैं। तो ये तो ऑलरेडी हाईलाइटेड स्कीम है, आप इसके बारे में जानते हैं। Next is smart city mission. Smart city mission क्या है कि जो शहर इसमें चुने जाएंगे उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल, पब्लिक ट्रांसपोर्ट वो एक बहुत अच्छे दर्जे तक जो है वो सही होगा, चाहे वो सैनिटेशन की फैसिलिटी है या पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, सारी जो इसमें चीज़ें होंगी वो वेल टू do रहेंगी। तो ये Smart city mission है। इसमें Himachal में दो शहरों का चयन हुआ है, एक धर्मशाला और दूसरे शिमला। ऐसे क्वेश्चन आपको आते हैं, जैसे अभी लास्ट टाइम कोई एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था ये क्वेश्चन कि Himachal में पांच म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कौन है। तो पहले दो ही म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन थी, धर्मशाला और शिमला, अब पांच हो गई हैं। पालमपुर भी उसमें ऐड हो गया है, मंडी भी ऐड हो गया और सोलन भी ऐड हो गया है। तो पांच म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन Himachal में। मैं यहाँ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ तो स्मार्ट सिटी की बात करें तो स्मार्ट सिटी में तो धर्मशाला शिमला दो ही हैं। पर वैसे ही आपको बता दिया कि एमसी अगर आएगा, म्यूनिसिपल काउंसिल नहीं मैं बोल रहा हूँ, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बोल रहा हूँ, तो वो पांच है। Next HP new ration card online. तो जिसके पास राशन कार्ड नहीं है वो ऑनलाइन जो है अप्लाई कर सकते हैं Himachal form dot N I C dot in में जाके। नेक्स्ट Mukhya Mantri Bal Udhar Yojna. जब बाल उधार लिखा गया है मतलब बच्चों के लिए है, चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन की बात हो रही है। ऐसे बच्चे जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन में रहते हैं, अनाथ आश्रम वगैरह में रहते हैं, तो उनके लिए सरकार फाइनेंशियल असिस्टेंस असिस्टेंस प्रोवाइड करेगी। उनका रहना, खाना पीना, मेडिकल एड से लेकर शिक्षा से लेकर हर चीज़ उनकी फ्री रहेगी। और बाद में जो है उनको रिहेबिलिटेशन भी किया जाएगा, जब उनका जब मतलब उनको बाद में जॉब वगैरह दिलवाना, तो इस पर भी सरकार खास ध्यान देगी। और ये उन्हीं वही इसमें अनाथ आश्रम वगैरह आएंगे, वही चाइल्ड केयर होम्स आएंगे जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 के अंतर्गत रजिस्टर्ड है। तो जब वो बच्चे इवन वो चाइल्ड चिल्ड्रन होम अगर लेफ्ट भी कर देते हैं, छोड़ भी देते हैं, तो उसके बाद भी सरकार उनका ध्यान रखेगी फर्दर। नेक्स्ट है Bal Balika Surakhsha Yojna and Foster care Programme. तो इसमें बाल बालिका दोनों ही आ जाएंगे इसमें भी। और Foster care Programme मतलब ऐसे जो पेरेंट्स हैं जिन्होंने बच्चे गोद लिए हैं, जो फोस्टर पेरेंट्स हैं, तो उनको कुछ ग्रांट दी जाएगी उन बच्चों का, उन बच्चों की देखभाल के लिए या उनके न्यूट्रिशन के लिए, उनको नर्चर करने के लिए। तो सरकार तेईस सौ रुपये महीना देगी। अब तेईस सौ डायरेक्टली नहीं देगी, दो हज़ार उन पेरेंट्स के नाम पे देगी जो फोस्टर केयर पेरेंट्स हैं, तो पेरेंट्स के नाम पे दो हज़ार खर्चा देंगे ताकि वो उन बच्चों पे वो खर्चा करें। और जो तीन सौ रुपये है वो सीधा बच्चे के खाते में जाएगा। और जब वो बच्चा अठारह साल का हो जाएगा, वो ऑर्फन चाइल्ड, तब उसको जो है वो मतलब वो पैसे निकलवा सकता है अपनी फर्दर नीड के लिए, हायर एजुकेशन वगैरह के लिए। नेक्स्ट है Self employment assistance for women, जिसमें जो महिलाएं जिनकी पैंतीस हज़ार रुपये से कम सालाना इनकम है तो उनको पाँच हज़ार रुपये की सहायता राशि जो है सरकार द्वारा प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट, Vishesh Mahila Uthan Yojna. देखो विशेष महिला, तो विशेष वर्ड यूज किया गया है, मतलब सबके लिए नहीं, जो फिजिकली और सेक्सुअली अब्यूज्ड वीमेन है, चाहे फिजिकली टॉर्चर्ड हैं या सेक्सुअली अब्यूज्ड हैं, तो उनके लिए कुछ प्रावधान है, मतलब उनको जॉब के लिए योग्य बनाना है, लेकिन ट्रेनिंग की भी आवश्यकता पड़ेगी। तो कोई भी टेक्निकल या वोकेशनल ट्रेनिंग उनको दिलवाई जाएगी, चाहे वो सिलाई है, बुनाई है, कढ़ाई है, कुछ भी ऐसी ऐसी ट्रेनिंग हो सकती है। तो उनको सक्षम बनाना है रोजगार के लिए। जब तक वो ट्रेनिंग चल रही होगी उस दौरान भी तीन हज़ार रुपये का स्टाइपेंड उनको मिलेगा, और उसके बाद सरकार तो उनको कहीं ना कहीं एडजस्ट करवाएगी, तो फिर तो वो खुद अर्न करेंगे। नेक्स्ट है Saksham Gudiya Board Himachal Pradesh. Saksham Gudiya बोर्ड, तो एक गुड़िया हेल्पलाइन भी है Himachal में। Saksham Gudiya बोर्ड क्या, ये एक बोर्ड रहेगा गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का, और ये जो भी सरकार पॉलिसीज वगैरह बनाती है महिलाओं के लिए, तो उसके लिए ये खास रिकमेंडेशन देगा। और किसका ध्यान रखा जाएगा, safety, security, upliftment and protection of girl child, खास करके एडोलिसेंट गर्ल्स। एडोलिसेंस जो एज रहती है, मतलब प्यूबर्टी के बाद की जो एज रहती है 18 साल तक, उसको एडोलिसेंस एज कहा जाता है। नेक्स्ट है Ek Buta Beti Ke Naam. तो इसके माध्यम से एक बूटा यानी कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन पे भी ध्यान दिया जा रहा है और बेटी के नाम यानी कि गर्ल चाइल्ड पे भी ध्यान दिया जा रहा है। तो दोनों पे इंपॉर्टेंस को जो है, दोनों की इंपॉर्टेंस मतलब उनको बढ़ावा देना है और साथ में लोगों को सेंसिटाइज करना है इनके प्रति। तो डॉटर्स भी हैं और साथ में फॉरेस्ट कंजर्वेशन भी है। इस स्कीम के अकॉर्डिंग जब कोई लड़की घर में पैदा होगी तो उस लड़की के पेरेंट्स को एक प्लांट यानी कि सैपलिंग दिया जाएगा और साथ में किट भी दी जाएगी, एक जो टूल किट रहती है उस प्लांट को लगाने के लिए। तो ये स्कीम है एक बूटा बेटी के नाम। तो इसमें अवेयरनेस की बात हो रही है, मतलब जो जेंडर सेंसिटाइजेशन आप बोल सकते हैं कि जो फीमेल हैं उनकी जेंडर सेंसिटाइजेशन के लिए और साथ में फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए भी। नेक्स्ट, Uttam Pashu Puruskar Yojna. नाम से क्लियर है, उत्तम पशु मतलब किसी का पशु अगर इतना उत्तम है, मतलब खास करके मिल्चिंग एनिमल की बात हो रही है, दुधारू पशुओं की बात हो रही है, तो कोई किसान जिसके पास अच्छा पशु है, उसकी अच्छी केयर करता है, और वो जो दुधारू पशु है, गाय भैंस जो भी है, अगर वो पंद्रह लीटर से ज़्यादा दिन में दूध दे देते हैं, पंद्रह लीटर या फिर उससे ज़्यादा, तो उनको सम्मानित किया जाएगा, मतलब उन किसानों को सम्मानित किया जाएगा। तो नाम है Uttam Pashu Puruskar Yojna. नेक्स्ट, Pradhan Mantri Kisan Samman Yojna. ये आपको पता है, ये स्कीम चल रही है जिसमें अगर जिनकी ऐसे किसान जिनकी ज़मीन दो हेक्टेयर से कम है, 2.0 हेक्टेयर से कम जिनकी ज़मीन है, उनको सालाना छः हज़ार रुपये उनके खाते में सरकार डालेगी। नेक्स्ट, Aayushman Bhar, ये मैंने आपको ऊपर ही बता दिया कि इनके पैरेलल Himachal में HIMCARE योजना शुरू की गई है। तो आयुष्मान भारत, सॉरी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, पीएमजेएवाई स्कीम का पूरा नाम है, जिसमें इतनी स्कीम, इतने लोग लगभग कवर्ड हो चुके हैं जिनको गोल्डन कार्ड मिले हैं, और फैसिलिटीज क्या रहेगी वो आपको बता दिया, पांच लाख रुपए का इंश्योरेंस। लेकिन ये इंश्योरेंस कौन सा रहता है, सेकेंडरी और टर्शरी केयर रहती है।
प्राइमरी केयर नहीं रहती, एक पीएचसी भी होती है आपके घर के आसपास जो डिस्पेंसरी होगी, that is PHC, primary health care, उसमें नहीं ये इंश्योरेंस चलेगा। जो सेकेंडरी और टर्शरी केयर है, यानी कि जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, स्टेट हॉस्पिटल है, या उसके ऊपर कोई है, जैसे कोई प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है एम्स लाइक, तो सेकेंडरी और टर्शरी केयर जो है वहाँ पे होता है। खास करके जब हॉस्पिटलाइज हो जाएंगे, कोई सर्जरी ऐसा कोई बड़ा इलाज है, तो वहाँ पे वो इंश्योरेंस का क्लेम लोगों को मिलता है। तो एक प्रकार से कैशलेस एक्सेस है, ऐसा भी नहीं है कि पहले पैसे देने पड़ेगी फिर फिर सरकार पैसे दे देगी। ऑलरेडी गोल्डन कार्ड होगा, यही वहाँ पे चलेगा और इसी से सारे खर्चा जो है वो उसी कार्ड द्वारा जो खर्चा होगा वो उठाया जाएगा। Then ये स्पेसिफिकली लिखा है कि three days of pre hospitalisation, मतलब हॉस्पिटलाइजेशन से पहले तीन दिन का जो खर्चा होगा, आना जाना सब कुछ कवर रहेगा, और पंद्रह दिन बाद का खर्चा एक्सपेंसेस वगैरह भी इसमें कवर रहते हैं। Then Jan Dhan Yojana P M J D Y, ये तो पहले से स्कीम चल रही है, दो हज़ार चौदह से स्कीम चल रही है। इसकी टैगलाइन पता होनी चाहिए, स्लोगन इसका, मेरा खाता भाग्य विधाता। तो समस्या ये थी कि लोग खाता नहीं खोल रहे थे क्योंकि मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना पड़ता था, कहीं पे पाँच सौ रुपये, कहीं पे हज़ार रुपये। तो फिर सरकार एक नया अकाउंट लेके आई जिसको B S B D A बोलते हैं, basic saving bank deposit account. Economics में आपने जरूर पढ़ा होगा। तो बेसिक सेविंग डिपॉजिट अकाउंट या basic saving bank deposit account इसको बोल देते हैं, यहाँ पे बैंक नहीं मेंशन किया गया है, B S B D A. तो इस अकाउंट में जीरो से भी ये शुरू हो सकता है, कोई पैसे जमा करवाने की जरूरत नहीं है। और जिसके पास ये खाता होगा उसको बहुत सारी स्कीम सरकार देती है, जैसे जीवन ज्योति बीमा योजना है, ठीक है, इस तरह की लाइफ इंश्योरेंस स्कीम्स वगैरह जो हैं तो उन कार्ड्स के माध्यम से वो मिलती हैं। रुपए कार्ड, इसमें एटीएम भी मिलेगा, सब कुछ जो भी फैसिलिटीज रहती हैं वो मिलती हैं। लेकिन मेन पर्पस क्या था जनधन योजना का, इसमें एक जैम ट्रिनिटी वर्ड हाईलाइट हुआ था, जे से जनधन और ए से आधार और एम से मोबाइल। मतलब आपका एक जनधन खाता होगा और आधार से लिंक किया जाएगा और आपके फ़ोन से भी लिंक किया जाएगा, फ़ोन में ही मैसेज आ जाएगा जो भी ट्रांजैक्शन वगैरह होगी। तो ये जनधन योजना है, जो भी सरकार की सब्सिडीज वगैरह इस तरह का, तो वो उसके लिए खाता जोड़ा जाता है, क्योंकि लोगों को सरकार मदद तभी करेगी जब पहले खाता होगा। अब सर, अब सबके पास अपना खाता है, तो जो थोड़ी देर पहले आपने पढ़ा कि छः हज़ार रुपये दो हेक्टेयर से कम जिनकी ज़मीन है उसको दिए जाएंगे, अगर अकाउंट नहीं होगा तो फिर चोरी ज़्यादा होगी, पिलफरेज ज़्यादा होगा, कि ऊपर से एक चैनल से पैसा आएगा, एक बड़े अथॉरिटी से छोटे अथॉरिटी तक, ऐसे लोगों तक पहुंचते पहुंचते पिलफराज हो जाएगा, उसकी चोरी ज़्यादा हो जाएगी। तो डायरेक्टली बैंक अकाउंट में फिर ऐसी सब्सिडीज वगैरह आती हैं। कितने इंश्योरेंस हैं जो बारह बारह रुपये में पूरे साल के लिए इंश्योरेंस मिल जाते हैं, दो दो लाख के इंश्योरेंस सिर्फ बारह रुपये के प्रीमियम में मिल जाते हैं। वो तभी इंश्योर हो पाएगा जब सबके पास अपना एक फंक्शनल अकाउंट होगा। That is प्रधानमंत्री जो ये जनधन योजना है, P M J D Y. Next है प्रधानमंत्री फसल योजना। तो पहले एग्रीकल्चर के लिए अलग अलग इंश्योरेंस होते थे, फिर ये आइडिया फॉर्मुलेट किया गया वन नेशन वन स्कीम, मतलब एक ही इंश्योरेंस होना चाहिए पूरे भारत में। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, तो प्रधानमंत्री के नाम पे, यानी कि सेंट्रल स्कीम है। तो पुराने जो सारी स्कीम्स थी वो सब इसमें मर्ज कर दी गई हैं, एन ए I S और M N A I S.
इसमें खेती मतलब फसल जो है जब ग्रो हो जाएगी उसके बाद तक उसको कल्ट मतलब उसको कल्टीवेशन तो है ही है, कल्टीवेशन के बाद उसकी हार्वेस्टिंग, हार्वेस्टिंग के बाद जब तक वो गोदाम तक नहीं पहुंच जाती है तब तक का पूरा इंश्योरेंस इसमें रहता है। जैसे बाढ़ आ गई कहीं पे या हेलस्टॉर्म हो गया, फसल तबाह हो गई, तो उसका इंश्योरेंस रहेगा। तो अगर इंश्योरेंस किया है, प्रॉपर प्रीमियम देते हैं तो उसको वो बेनिफिट मिलेंगे। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री आवास योजना। देखो ये प्रधानमंत्री आवास योजना है केंद्र की स्कीम, और एक मुख्यमंत्री आवास योजना भी है, स्टेट की स्कीम है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत किसी को घर बनाना है तो उसको लोन सस्ता मिल जाएगा, यानी कि छः दशमलव पाँच जीरो। अगर नॉर्मली कोई व्यक्ति लोन लेगा तो दस प्रतिशत से तो ज़्यादा ही वो रहता है। तो यहाँ पे six point five zero percentage per annum, ये पर एनम है, उसके हिसाब से लोन मिल जाएगा और लंबे टेन्योर के लिए रहेगा, लगभग बीस साल तक का वो लोन रहेगा। तो यहाँ पे लोन की फैसिलिटी है, क्योंकि सरकार का जो मकसद है, थोड़ी देर पहले बताया था मैंने, to double farmers income by twenty twenty two, तो यहाँ पे भी housing for all by year twenty twenty two, सबके लिए घर, अपना एक घर होना चाहिए दो हज़ार बाईस तक, क्योंकि आज़ादी के पचहत्तर साल उसमें होंगे। देन मुख्यमंत्री आवास योजना, फिर राज्य सरकार ने भी कुछ किया है। राज्य सरकार जो है डेढ़ लाख रुपए की राशि इतनी सहायता के रूप में दे रही है जो पुअर फैमिलीज हैं, लेकिन टारगेट कम है इस साल जो है, अब जिस साल का हम बजट पढ़ रहे हैं दो हज़ार बीस इक्कीस का, इस फाइनेंशियल ईयर में टारगेट था कि एक हज़ार घर बनाने हैं, लेकिन बीच में कोरोना पेंडेमिक आ गई थी, तो कितने एक्चुअल में बने हैं ये अभी क्लियर नहीं है, ये नेक्स्ट सेशन में ही पता चल पाएगा कि वो कितने इन्होंने बनाए हैं, लेकिन कितना टारगेट था वो पता होना चाहिए, एक हज़ार। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री वन बीघा स्कीम। देखो वन बीघा स्कीम क्या है कि पहली बात गांव में सेल्फ हेल्प ग्रुप्स वगैरह होते हैं, वो आपको पता है, तो लगभग डेढ़ लाख वीमेन को बेनिफिट किया जाएगा पाँच हज़ार सेल्फ हेल्प ग्रुप के थ्रू। किचन गार्डन क्या होता है कि किसी के घर के बैकयार्ड वगैरह में ही अगर आसपास कोई खेत है तो वहाँ पे सब्जियाँ वगैरह उगाने के लिए शुरू में बेसिक एक्सपर्टीज, खर्चा वगैरह ये सरकार बोर्न करेगी। इससे क्या होगा कि एक रोजगार यहीं पे क्रिएट हो जाएगा घर के आसपास ही। लोकल मैन्योर भी वहाँ पे होगी जिसको यूज़ कर सकते हैं खाद के रूप में, फर्टिलाइजर के रूप में। सो that is मुख्यमंत्री वन बीघा स्कीम। वन बीघा स्कीम क्यों? क्योंकि कम से कम वन बीघा तो होना ही चाहिए, इतने एरिया तो होना ही चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक छोटा सा खेत है और उस पर इसका बेनिफिट मिल जाएगा, नहीं, कम से कम एक बीघा तो एरिया होना चाहिए। Next, senior citizen health insurance scheme. देखो सीनियर सिटीजन के लिए ऑलरेडी राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना है, लेकिन ये जो स्कीम है S C H S I S scheme, इसके तहत तीस हजार रुपये का एडिशनल टॉपअप है ये, मतलब वो स्कीम तो रहेगी रहेगी, तीस हजार रुपये का एक्स्ट्रा टॉपअप कवरेज जो है, इतना एक्स्ट्रा कवरेज भी यहाँ पे हिमाचल सरकार द्वारा कवर किया जाएगा। So that is senior citizen health insurance scheme. तो इसी के साथ जो है ये चैप्टर खत्म होता है। इसमें हमने हिमाचल की मेन मेन स्कीम्स के बारे में पढ़ा। कुछ और भी स्कीम है आगे जब चैप्टर वाइज हम पढ़ेंगे, जैसे कहीं ट्रांसपोर्ट वाला चैप्टर आएगा तो ट्रांसपोर्ट से संबंधित भी स्कीम्स होंगी, एग्रीकल्चर वाला चैप्टर आएगा तो उससे संबंधित भी स्कीम्स होंगी। और ये पीडीएफ जो है ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, ये आप हमारी वेबसाइट से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो गिवन नंबर्स हैं आप उसमें मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, तो आपको ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट में जोड़ लिया जाएगा और रेगुलर अपडेट जो है वो आपको मिलती रहेंगी। तो ये फर्स्ट एंड सेकंड चैप्टर हमने किया, दो लेक्चर्स में इसको ख़त्म किया।
तो ये आप इसको तैयार कर लें और नेक्स्ट जो चैप्टर रहेगा कोविड पेंडेमिक से संबंधित वो जल्द ही अपलोड किया जाएगा। Okay guys, thank you very much.